गोली लगने से मौत कैसे होती है, चलो जानते हैं। ये एक बंदूक की गोली है। इसके सबसे आगे वाले नुकीले पार्ट को कहा जाता है बुलेट। इसके पीछे लंबा सा पार्ट होता है खोखा। इस खोखे के अंदर भरा होता है बारूद और इस बारूद के अंदर आग लगाने के लिए बुलेट के सबसे पीछे होता है ये प्राइमर। जब कोई इंसान किसी और की तरफ पिस्टल को करके ट्रिगर दबा देता है, तब पिस्टल की फायरिंग पिन बंदूक के पीछे के प्राइमर के अंदर इलेक्ट्रिसिटी का स्पार्क करती है। ये प्राइमर बारूद के अंदर आग लगा देता है और ये बारूद गैसेस छोड़ने लग जाता है। इन गैसेस के प्रेशर से ये बुलेट बैरल में से निकलकर सामने वाले इंसान की तरफ बढ़ती है। बुलेट का साइज बहुत ही कम होने की वजह से ये बॉडी के छोटे से पार्ट पर ही बहुत ज़्यादा प्रेशर डालती है। सबसे पहले बुलेट इंसान की स्किन को चीरकर हड्डी की तरफ बढ़ती है। फिर ये बुलेट इस हड्डी को भी तोड़ देती है और ऑर्गन्स और ब्लड वेसल्स को चीरते हुए आगे निकल जाती है। इससे बॉडी के अंदर ये होल बन जाता है, जिससे खून निकलने लग जाता है और फिर इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स तक खून नहीं पहुंचता है और मौत हो जाती है।